अध्याय तेरह, ज्यामितीय रचनाएँ, GEOMETRICAL CONSTRUCTIONS। हमने स्केल से रेखाखंड, प्रकार व चांदे से कोण बनाना सीखा है। अब हम कुछ बंद आकृतियाँ बनाना सीखेंगे।
आइए कुछ रचनाएँ करते हैं और देखते हैं कि नई आकृतियाँ हम कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले हम एक त्रिभुज की कल्पना करें। आप जानते हैं त्रिभुज तीन रेखाखंडों से बनी एक बंद आकृति होती है। आपको शायद ये लगता होगा कि यदि आपको तीन रेखाखंड दिए जाएँ तो उसे त्रिभुज की रचना की जा सकती है, लेकिन यह हमें एक बात सोचनी होगी, क्या ऐसा हो सकता है कि कोई भी तीन रेखाखंड दिए हों और हम त्रिभुज की रचना कर लें? तो इस सवाल के जवाब हम कुछ रचनाओं को करेंगे और ढूंढेंगे। तो सबसे पहले एक उदाहरण हम लेते हैं। यदि हमारे पास तीन रेखाखंड हो जिनकी लंबाइयां क्रमशः पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर हो, यदि ये लंबाइयां हमें दी हुई हो रेखाखंडों की, तो क्या इनसे हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं? चलिए कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम जो लंबाई दी हुई है उसमें सबसे बड़ी लंबाई को चुनते हैं सात सेंटीमीटर की, और सात सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचते हैं। ये हमने स्केल का इस्तेमाल किया है और यहाँ हम जहाँ से शुरू होता है शून्य, वहाँ से हम शुरू करते हैं अपनी, अ, अपने रेखाखंड को खींचने की। वहाँ से हम अपने रेखाखंड को खींचने की शुरुआत करते हैं और ये देखिए हम ठीक सात सेंटीमीटर के निशान पे आके रुकते हैं और ये हमने एक रेखाखंड की रचना कर ली। इसकी माप सात सेंटीमीटर है। यहाँ हम दो नाम दे दें। मान लीजिए हमने इस बिंदु को नाम दिया Q और इस बिंदु को नाम दिया R। ये एक रेखाखंड है, इसकी लंबाई सात सेंटीमीटर है, इसे हम यहाँ लिख लें सात सेंटीमीटर। अब हमारे पास दो लंबाइयाँ और हैं, पाँच सेंटीमीटर की और छः सेंटीमीटर की। हमें एक रेखाखंड को Q से खींचना होगा और दूसरे रेखाखंड को R से खींचना होगा। हमें ये पता नहीं है कि ये पाँच सेंटीमीटर का जो हम रेखाखंड खींचेंगे उसकी दिशा क्या होगी और ठीक इसी तरह से छः सेंटीमीटर का जो रेखाखंड खींचेंगे उसकी दिशा क्या होगी, क्योंकि हमें कोण नहीं दिया हुआ है। तो हम शुरू करते हैं पाँच सेंटीमीटर की रेखाखंड को खींचने की शुरुआत करते हैं। हमने प्रकार लिया और उसकी नोक को हमने शून्य पर रखा स्केल पर और दूसरे हिस्से को ठीक पाँच सेंटीमीटर पर रखा, ये आप देख सकते हैं। और ये जो हमने लंबाई ली है, जो चाप लिया है, वो पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का है। तो हम प्रकार की नोक को क्यू पर रखें और एक चाप खींचें यहाँ पर।
ये चाप हमने रेखा के ऊपर की तरफ़ खींचा। अब ठीक इसी तरह से हम दूसरी लंबाई के साथ करेंगे। ये हमने यहाँ पर फिर से प्रकार के नौ को शून्य पर रखा और प्रकार की कलम वाली, ये पेन वाली नोक को हम ठीक छः पे लेके आ रहे हैं। आप देख सकते हैं इसको। ये जो हमने फैलाया है, इसकी लंबाई छः सेंटीमीटर है। प्रकार के नोक को हम आर पे रखते हैं और दूसरे हिस्से से उसी तरफ़ एक और चाप काटते हैं, जिस तरफ़ हमने पहला चाप काटा था। ये जो हमें बिंदु प्राप्त हो रहा है, उस बिंदु से हम क्यू और आर को मिला लें। तो चूँकि ये जो चाप है, पहला वाला, उसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है, यानी इस चाप पर स्थित हर बिंदु क्यू से पाँच सेंटीमीटर दूर होगा और ठीक इसी तरह से जो दूसरा चाप हमने खींचा है, उसका हर बिंदु आर से छः सेंटीमीटर की दूरी पर होगा, क्योंकि दूसरे वाले चाप की त्रिज्या हमारी छः सेंटीमीटर थी। तो आप देख रहे हैं कि ये जो बिंदु है, दोनों चापों पर है, यानी पहले चाप पर होने के कारण उसकी क्यू से दूरी पाँच सेंटीमीटर है और दूसरे चाप पर होने के कारण उसकी आर से दूरी छः सेंटीमीटर है। यानी एक ऐसा बिंदु हमारे पास है जो क्यू से तो पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर है और आर से छः सेंटीमीटर की दूरी पर है। यानी इस बिंदु को हम क्यू और आर से मिला दें तो जो भुजाएँ हमको मिलेंगी वो क्रमशः पाँच सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर की होंगी। तो चलिए इसे हम मिलाते हैं। ये हमने क्यू से इसे मिलाया और ठीक उसी तरह से हमने उस बिंदु को आर से भी मिला दिया। ये हमने इसे आर से मिला दिया और इस बिंदु को हम नाम दे दें, मान लीजिए इसका नाम पी दिया। अब आप देख रहे हैं कि आपके सामने एक त्रिभुज पी क्यू आर है और आपने क्यू आर की रचना सात सेंटीमीटर शुरू में की थी। क्यू पी पाँच सेंटीमीटर का है क्योंकि ये जो चाप आपने काटा था उसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर थी। पी आर छः सेंटीमीटर है क्योंकि आपने जो चाप लिया था उसकी त्रिज्या छः सेंटीमीटर थी। यानी जो त्रिभुज आपने बनाया उसमें भुजा क्यू आर तो सात सेंटीमीटर की है, भुजा पी क्यू पाँच सेंटीमीटर की है और भुजा पी आर छः सेंटीमीटर की है। तो आप देख रहे हैं कि जो माप आपने ली थी क्रमशः पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर, इन तीनों मापों की मदद से आप एक त्रिभुज की रचना कर पा रहे हैं, त्रिभुज पी क्यू आर की। तो ये संभव हुआ कि इन लंबाइयों के साथ यदि हम त्रिभुज की रचना करें तो वो रचना की जा सकती है। बच्चों, आइए अब हम कुछ नई माप लेते हैं त्रिभुज की भुजाओं की और देखते हैं क्या उन नापों से भी या उन मापों से भी त्रिभुज की रचना की जा सकती है। मान लीजिए हमें एक ऐसे त्रिभुज की रचना करनी है जिसकी एक भुजा दो सेंटीमीटर की हो, दूसरी भुजा तीन सेंटीमीटर की हो और तीसरी भुजा छह सेंटीमीटर की हो।
कल्पना करिए हमें ये तीन माप दी हुई है, क्रमशः दो, तीन और छः सेंटीमीटर की। तो हमें देखना है क्या इनसे भी त्रिभुज की रचना की जा सकती है। चलिए कोशिश करते हैं हम। सबसे पहले इसको हम आधार यदि बना लें दो सेंटीमीटर की भुजा को तो कैसी आकृति बनती है। यह हमने दो सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचा। ये हमारे त्रिभुज की एक भुजा हुई। दूसरी भुजा तीन सेंटीमीटर की है तो हम प्रकार की मदद से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक चाप लेंगे। और इसे एक तरफ़ रख के हम एक चाप खींचते हैं जिसकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर की है। तो हमने इस भुजा की माप लेकर एक चाप ले लिया। अब तीसरी भुजा को हम देखें जिसकी लंबाई छः सेंटीमीटर की है। हम फिर प्रकार की मदद से छः सेंटीमीटर का फैलाव लेंगे और देखेंगे कि ये चाप पहले वाले चाप को कहाँ पर काटता है। ये हमने छः सेंटीमीटर त्रिज्या का एक चाप लिया और ये दूसरे बिंदु पर हम प्रकार की नोक को रखते हैं और कोशिश करते हैं कि पहले वाले चाप को काटे। आप देख रहे हैं कि जो छः सेंटीमीटर त्रिज्या का हमने चाप खींचा है वो पहले वाले चाप को कहीं पर नहीं काटता, यानी कोई बिंदु हमें ऐसा नहीं मिल सकता जो यहाँ से, मान लीजिए जिसको हम क्यू आर क्यू कहते हैं और इसे हम आर कहते हैं, तो ये सारे बिंदु जो इस चाप पर हैं वो आर से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर हैं और यहाँ पर स्थित सारे बिंदु क्यू से छः सेंटीमीटर की दूरी पर हैं। और चूँकि दोनों चाप एक दूसरे को कहीं पर नहीं काट रहे हैं तो ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि ऐसा कोई बिंदु नहीं मिल रहा है जो आर से तीन सेंटीमीटर हो और क्यू से छः सेंटीमीटर का हो। यानी हम कह सकते हैं कि इन मापों के आधार पर त्रिभुज की रचना करना संभव नहीं है। अब दूसरी स्थिति लें। आप ये सोच सकते हैं कि हमने पहली बार आधार को दो सेंटीमीटर लिया, इसलिए शायद ये स्थिति नहीं बन पा रही है। हम एक काम कर और करते हैं, आधार तीन सेंटीमीटर का लेके देखते हैं और कोशिश करते हैं क्या ऐसी स्थिति में त्रिभुज की रचना हो सकती है। चलिए यहाँ पर एक और कोशिश करें हम। ये हमने एक रेखाखंड खींचा जिसकी लंबाई तीन सेंटीमीटर की है। इसे भी हम नाम दे दें। मान लीजिए हमारा पहला बिंदु Q है और दूसरा वाला बिंदु R है और इस क्यू आर की जो लंबाई है वो तीन सेंटीमीटर है। अब हमारे पास दो भुजाएँ बचती हैं जिनकी लंबाइयाँ क्रमशः दो सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर की हैं। हम किसी एक बिंदु से दो सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप खींचें और इसके लिए प्रकार से हम दो सेंटीमीटर का फैलाव लें।
और मान लीजिए इस बार हम Q से कोशिश करते हैं तो प्रकार की नोक को हमने Q पे रखा और एक चाप का काटा यहाँ से, जिसकी त्रिज्या दो सेंटीमीटर है। यानी इस चाप के हर बिंदु की दूरी Q से दो सेंटीमीटर की है। अब हम तीसरी भुजा के लिए कोशिश करें। तीसरी भुजा की माप छः सेंटीमीटर है। प्रकार की मदद से हम छः सेंटीमीटर का फैलाव लें और ये हमने अपने प्रकार को छः सेंटीमीटर फैलाया और आर बिंदु पर प्रकार की नोक को रखा और ये हम चाप खींचने की कोशिश करते हैं। आप देखिए हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं एकदम नीचे से और इसको काफ़ी आगे तक बढ़ा रहे हैं। कहीं ऐसी संभावना नहीं दिख रही है कि दूसरा वाला चाप पहले चाप को काटता हो, यानी फिर से हमें कोई ऐसा बिंदु नहीं मिल पा रहा है जो Q से तो दो सेंटीमीटर की दूरी पर हो और R से छः सेंटीमीटर की दूरी पर हो, पर हो। यानी यहाँ भी हम कह सकते हैं कि ऐसे त्रिभुज की रचना मुश्किल है जिसकी तीनों भुजाओं की माप क्रमशः दो, तीन और छः सेंटीमीटर है। चलिए एक और विकल्प हमारे पास बचता है। यदि हम आधार को छः सेंटीमीटर ले लें और शेष दो भुजाओं को क्रमशः दो और तीन सेंटीमीटर कर लें तो क्या त्रिभुज की रचना हो सकती है? चलिए एक बार ये भी कोशिश करके देखें। हम सबसे पहले एक रेखाखंड बनाएँ जिसकी लंबाई छः सेंटीमीटर की है। ये देखिए हमने यहाँ से शून्य से शुरू किया और छः सेंटीमीटर पर आकर रुक गए और इसे भी हम नाम दे दें बिंदु Q और बिंदु R। इसकी लंबाई है छः सेंटीमीटर। अब हमारे पास दो भुजाएँ बची, दो और तीन सेंटीमीटर की। हम फिर से प्रकार और स्केल पट्टी की सहायता से इस काम को करेंगे। दो सेंटीमीटर का फैलाव लें और किसी भी एक तरफ रख के हम इसका दो सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप खींचें तो ये चाप हमें इस तरह से मिलेगा। और फिर दूसरी भुजा लें तीन सेंटीमीटर की और दूसरे बिंदु पर प्रकार की नोक रखें और इसके आधार पर एक चाप खींचें। हम यहाँ भी देख रहे हैं कि ये दोनों चाप एक दूसरे को किसी बिंदु पर नहीं काट रहे हैं, यानी ऐसा कोई भी बिंदु ढूंढ पाना मुश्किल है जो आर से तो दो सेंटीमीटर की दूरी पर हो और क्यू से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर हो। यानी हम त्रिभुज का तीसरा बिंदु नहीं ढूंढ पा रहे हैं, जिनकी दूरियाँ क्रमशः आर और क्यू से दो और तीन सेंटीमीटर की हो। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि ऐसी परिस्थिति में भी जब हमने आधार को छः सेंटीमीटर का लिया, त्रिभुज की रचना करना संभव नहीं है। तो इन तीनों उदाहरणों से आप देख पा रहे हैं कि किसी भी तरह से हम एक त्रिभुज की रचना नहीं कर पा रहे हैं, जिनकी लंबाइयाँ, जिनकी भुजाओं की लंबाइयाँ क्रमशः दो, तीन और छः सेंटीमीटर की है। पहले जो माप हमने ली थी, आपको ध्यान होगा, वहाँ पर इन भुजाओं की लंबाइयाँ क्रमशः पाँच, छः और सात सेंटीमीटर थी। वहाँ पर आपने त्रिभुज की रचना कर ली थी, लेकिन यहाँ वो चीज़ नहीं हो पा रही है। तो इससे हम एक निष्कर्ष निकाल सकते हैं। आप देख रहे हैं कि जो सबसे बड़ी वाली भुजा है, जिसकी लंबाई छः सेंटीमीटर है, वो इन दोनों भुजाओं की, इन दोनों छोटी भुजाओं की लंबाइयों के योगफल से अधिक है। दो और तीन को जोड़ने पर पाँच होता है और ये छः सेंटीमीटर है। यानी शेष दो भुजाओं को जोड़ें तो पहली भुजा से उसकी लंबाई कम होती है, उन लंबाइयों का योग कम होता है। तो यहाँ पर एक निष्कर्ष हमें मिलता है, यदि त्रिभुज की दो छोटी भुजाओं की लंबाइयों का योग तीसरी भुजा से अधिक होगा, तभी हम उस त्रिभुज की रचना कर सकते हैं।
करके देखें, क्या दी गई मापों से त्रिभुज बनाना संभव है? पहला, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर। दूसरा, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। तीसरा, दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। चौथा, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर।